जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ahamad Technology में। हमारा LibreOffice Writer और लिब्रेऑफिस कैल्क पे हमने डिस्कस कर लिया है। इस वीडियो में लिब्रेऑफिस impress पे जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उनको डिस्कस करेंगे। और लिब्रेऑफिस आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, खासकर M1-R5 में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो इस बार पूछे गए हमने देखा तो लिब्रेऑफिस से ही पूछे गए हैं, तो आपको इसको ध्यान से देखना है। LibreOffice Writer और कैल्क के ऊपर वीडियो बना दिया है तो वहाँ से जाके आप उनको भी देख लीजिएगा। और ये लिब्रेऑफिस का लास्ट पार्ट है LibreOffice impress, ठीक है। तीन ही पार्ट लिब्रेऑफिस में होते हैं और तीनों ही आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इनके फाइल एक्सटेंशन भी इंपॉर्टेंट है। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन, मतलब हर शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा जाएगा आपका, एक दिन में दो शिफ्ट होती हैं। तो LibreOffice impress का फाइल एक्सटेंशन क्या होता है आपका, डॉट ओ डी पी होता है। अगर आपसे पूछे LibreOffice Writer का तो डॉट ओ डी टी होता है, और लिब्रेऑफिस कैल्क का अगर पूछे तो डॉट ओ डी एस होता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, इनको नोट कर सकते हैं, नोटबुक लेके बैठिए, साथ साथ जो बातें आपको बताई जाए उनको नोट करें, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप आपने ज्वाइन कर लिया होगा, नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। जो भी o level के रिगार्डिंग नोटिफिकेशन, नोट्स वगैरह है, आपको सब कुछ वहाँ पर प्रोवाइड करा दिया जाएगा, तो उस ग्रुप को सभी बच्चे जरूर ज्वाइन कर लें, ठीक है। LibreOffice impress क्या होता है मैंने आपको बताया। लिब्रेऑफिस आपका बिल्कुल फ्री होता है, ओपन सोर्स होता है। इसको मतलब चलाने के लिए, यूज करने के लिए आपको कोई भी लाइसेंस लेने की, परचेज करने की ज़रूरत नहीं है। इंटरनेट पर बिल्कुल फ्री अवेलेबल है, आप इसको इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। LibreOffice impress भी कैसा होता है आपका, बिल्कुल फ्री होता है, ठीक है। जैसे आप लिब्रेऑफिस डाउनलोड करते हैं तो उसमें लिब्रेऑफिस कैल्क, इम्प्रेस और राइटर तीनों आपको मिलते हैं, ठीक है। LibreOffice impress से जुड़ी कुछ मुख्य बातें देख लीजिए कि क्या है। इसका जो फ़ॉन्ट साइज़ होता है वो कितना होता है, मिनिमम होता है टू परसेंट और मैक्सिमम होता है ट्रिपल नाइन डॉट नाइन, यानी ये सामान्य तरीके के होता है, ठीक है। अगर ड्रॉप डाउन मेनू में देखें, यानी जो बॉक्स बना होता है, आप माउस ले जाके उस पर क्लिक करते हैं तो वहाँ पे कितना आपका फ़ॉन्ट साइज होता है, वहाँ पे अगर देखें आप तो मिनिमम होता है आपका छः परसेंट और मैक्सिमम होता है आपका नाइन्टी सिक्स परसेंट यानी छियानवे परसेंट, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है, नोट डाउन कर लेना है। क्वेश्चन जो पूछेगा आपसे वो ड्रॉप डाउन मेनू से ही पूछेगा कि ड्रॉप डाउन मेनू में LibreOffice impress में मिनिमम या मैक्सिमम कितना फ़ॉन्ट साइज होता है। फ़ॉन्ट साइज का मतलब होता है वर्ड को आप कितना बड़ा या कितना छोटा करना चाहते हैं, उसको फ़ॉन्ट साइज बोलते हैं, ठीक है। तो ये मिनिमम छः परसेंट और मैक्सिमम आपका छियानवे परसेंट होता है ड्रॉप डाउन मेनू में, ठीक है। जूम परसेंट की बात कर लेते हैं। जूम परसेंट का मतलब होता है पेज को कितना आप बड़ा करना चाहते हैं, पेज को कितना आप छोटा करना चाहते हैं। Minimum zoom percent LibreOffice Impress में पाँच परसेंट होता है। कुछ बच्चों को लगता है कि बीस परसेंट होता है, लेकिन मिनिमम अगर आप ड्रॉप डाउन मेनू में देखेंगे तो पाँच परसेंट होता है और मैक्सिमम आपका तीन हज़ार परसेंट होता है। LibreOffice impress की बात कर रहे हैं, ठीक है। LibreOffice impress में मैक्सिमम जो जूम परसेंट होता है वो तीन हज़ार परसेंट और मिनिमम पाँच परसेंट होता है, ठीक है। जूम का मतलब होता है, देखिए पेज आपके सामने ये बड़ा कर दिया, इसको जूम बोलते हैं, जूम इन, और छोटा कर देंगे तो जूम आउट बोलते हैं, ठीक है। इसी का मतलब होता है जूम करना, मिनिमम और मैक्सिमम, ठीक है। तो ये आपका जूम परसेंट हो गया।
इसको लिखते चलिए साथ साथ। कुछ शॉर्टकट की libreoffice impress से जुड़ी हैं जो मतलब आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं। सबसे पहली है कंट्रोल एम। कंट्रोल एम का यूज़ ये होता है, आप न्यू स्लाइड लेना चाहते हैं, यानी एक नई स्लाइड आप इंसर्ट करना चाहते हैं तो कंट्रोल एम आप प्रेस करेंगे, आपके सामने एक नई स्लाइड ओपन हो जाएगी, ठीक है। उसके लिए आप क्या यूज़ करते हैं, कंट्रोल एम का यूज़ करते हैं। क्वेश्चन हमें आपको देगा कंट्रोल एन और कंट्रोल एम, तो घूमना नहीं है। कुछ बच्चे कंट्रोल एन से सोचते हैं कि न्यू स्लाइड होगा, लेकिन कंट्रोल एम का यूज़ होता है नई स्लाइड लेने के लिए libreoffice impress में, ठीक है। आप अगर पूछे कंट्रोल एन का यूज़ क्या होता है सर, कंट्रोल एन का यूज़ होता है न्यू फाइल के लिए, लेकिन यहाँ पे न्यू स्लाइड की बात हुई है तो कंट्रोल एम का आप यूज़ करेंगे, ठीक है। फाइव, एफ फाइव का क्या यूज़ होता है, start slide show from starting, ठीक है। शिफ्ट के साथ में F press, F five press करोगे तो start slide show from current slide, ठीक है। ई एस सी का यूज़ क्या होता है, ये आपसे क्वेश्चन भी पूछा गया था o level में कि ई एस सी का मतलब क्या होता है, एंड प्रेजेंटेशन के प्रेजेंटेशन के अंत में जाने के लिए आप ई एस सी का यूज़ करते हैं, ठीक है। Alt plus page down go to next slide without playing effect, ठीक है, ये हो जाएगा। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसको आप पढ़ सकते हैं। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, लेकिन फिर भी आप इसको नॉलेज के लिए पढ़ सकते हैं, ठीक है। एक नोट आपके लिए यहाँ पर लिखा है, कंट्रोल प्लस पेज अप और कंट्रोल और पेज अप दोनों का समान कार्य है। उसी प्रकार कंट्रोल प्लस पेज डाउन और पेज डाउन का भी काम समान है, ठीक है। अगर आपसे पूछेगा कि कंट्रोल प्लस पेज अप का क्या काम होता है, तो जो पेज अप का होता है मतलब पेज को ऊपर या नीचे करने का, वही कंट्रोल के साथ में आप प्रेस कर सकते हैं या विदाउट कंट्रोल भी आप प्रेस कर सकते हैं, वही आपका वर्क करेगा, ठीक है। नॉर्मल व्यू का क्या काम होता है, जो कुछ शॉर्टकट की है आपकी वो देख लीजिए। शॉर्टकट की प्लस की अगर आप करेंगे तो जूम इन हो जाएगा और माइनस वाला करेंगे तो आपका जूम आउट हो जाएगा, ठीक है। ये आपका प्लस माइनस वाला है, और ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है नहीं आपके लिए। यहाँ पे ये जो लिखा है ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप पढ़ सकते हैं। देखिए, जब आप स्लाइड में कुछ लिखते हैं तो वह एडिट मोड में होता है, जहाँ पर स्लाइड में कुछ भी लिखा जाता है उसे प्लेस होल्डर के नाम से भी जाना जाता है। और एडिट मोड में इसमें लागू होने वाले सभी शॉर्टकट कुंजी वही होते हैं जो हम पहले ही libreoffice Writer में पढ़ चुके हैं, ठीक है, मैंने आपको बताया था। तो मतलब दोनों में समान शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है जब हम एडिट मोड में रहते हैं तो, ठीक है। जैसे यहाँ पे आपको दिया गया है, कंट्रोल शिफ्ट के साथ में अगर स्पेस करेंगे तो नॉन ब्रेकिंग स्पेस हो जाएगा, ठीक है। Link break without paragraph change, shift के साथ में अगर एंटर प्रेस आप करते हैं, ठीक है, लाइन ब्रेक हो जाएगी विदाउट पैराग्राफ चेंज। ये मैंने आपको सब कुछ बताया libreoffice Writer में, कैल्क में, इनका कुछ मतलब समान ही कार्य होता है।
कुछ फंक्शन की होती है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप देख लीजिए। फंक्शन की इनमें है एफ टू, एफ वन का यूज़ किस लिए करते हैं, हेल्प के लिए, आपको सहायता चाहिए तो आप एफ वन प्रेस कर सकते हैं। एडिट के लिए क्या करते हैं, F two edit text, text को एडिट करना है तो एफ टू का हम प्रेस करेंगे। एफ थ्री का क्या होता है, एंटर ग्रुप, कंट्रोल के साथ में F three exit group, exit group से बाहर हो जाएंगे आप, ठीक है। शिफ्ट के साथ में एफ थ्री तो डुप्लीकेट, और एफ फोर का आपका पोजीशन एंड साइज, ठीक है। एफ फाइव का यूज़ है आपका start slide show from starting, यानी पहले स्लाइड से स्लाइड शो शुरू करने के लिए, पहली स्लाइड से, ठीक है। शिफ्ट के साथ में अगर आप, आप एफ फाइव यूज़ करते हैं तो start slide show from current slide, ठीक है। Control shift F five navigator, और एफ सेवन का आपका स्पेल चेकिंग के लिए। कंट्रोल के साथ में एफ सेवन अगर आप यूज़ करेंगे तो थीसर्स, और एफ एट का आपका एडिट पॉइंट, ठीक है। कंट्रोल के साथ में shift plus F eight use करेंगे तो फिट टेक्स्ट टू फ्रेम, और एफ इलेवन का स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग के लिए यूज़ करते हैं। या कुछ शॉर्टकट की हैं जो आपकी फंक्शन के अंतर्गत आती हैं, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछी जा सकती हैं यहाँ से, ठीक है। तो लिब्रे ऑफिस आपका पूरा मैंने करा दिया है कंप्लीट, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनते थे। अब इसके बाद एक MCQ की वीडियो आएगी, लगभग उसमें पचास क्वेश्चन आपको कराऊंगा मैं, जिससे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। लिब्रे ऑफिस से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे वो वहाँ पे ऐड कर दिए जाएंगे, बाकी आपका रिवीजन भी हो जाएगा लिब्रे ऑफिस का, ठीक है। तो ये लिब्रे ऑफिस आपका पूरा होता है। M1-R5 के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, इसको आप ज़रूर याद कर लें, नोट्स बना लें ताकि एग्जाम के टाइम पढ़ने में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। सभी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास भी सबसे पहले पहुंचे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।